नमस्कार, मैं प्रोफेसर डॉक्टर सरोज व्यास आज की व्याख्यान श्रृंखला में आपके साथ उपस्थित हुई हूँ। आज का विषय निर्देशन एवं परामर्श भाग चार को लेकर के। निर्देशन एवं परामर्श के भाग चार में हम बात करेंगे परामर्श प्रक्रिया के घटकों की, व्यक्तिगत एवं सामूहिक परामर्श, परामर्श के प्रमुख सिद्धांत, परामर्श के मुख्य उद्देश्य, परामर्श प्रक्रिया के चरण और परामर्श प्रविधियों पे। इससे पूर्व के व्याख्यानों में हमने निर्देशन, परामर्श और परामर्श के जो विभिन्न परामर्शकर्ता है, परामर्श प्रार्थी है, उसके सिद्धांत है, उस पर हमने विस्तृत चर्चा करी। चर्चा को आगे बढ़ाते हुए सबसे पहले मैं आपके साथ बात करना चाहूंगी परामर्श प्रक्रिया के घटकों की। सबसे पहले घटक कौन-कौन से होते हैं परामर्श के? तो इसमें मुख्य रूप से परामर्श यानी काउंसलिंग की जो प्रोसेस है उसमें जो मुख्य घटक है वो है परामर्श के लक्ष्य। किसी भी व्यक्ति को या विद्यार्थी को जब परामर्श दिया जाता है तो गोल ऑफ काउंसलिंग यानी काउंसिल का गोल क्या है, परामर्श का लक्ष्य क्या है, उद्देश्य क्या है, वो देखना होता है। उसके बाद बात आती है परामर्श प्रार्थी, जिसे हम सेवार्थी और उपबोध्य भी कहते हैं और आंग्ल भाषा में जिसे हम क्लाइंट कहते हैं। दूसरा हमारा घटक है क्लाइंट। पहला गोल ऑफ काउंसलिंग, दूसरा क्लाइंट, और उसके बाद बात आती है परामर्शदाता यानी काउंसलर। इस प्रकार से यदि मैं कहूं कि परामर्श की प्रक्रिया और परामर्श का जो प्रोसेस है वो त्रिकोणीय है, तीन चीजों पर ये टिका हुआ है, जिसमें हमने बात करी गोल ऑफ काउंसलिंग, क्लाइंट और काउंसलर की। अब इसमें दो प्रकार के जो, वैसे तो विभिन्न प्रकारों की हमने बात करी है, लेकिन किस प्रकार से हम परामर्श देंगे। परामर्श मुख्य रूप से व्यक्तिगत भी हो सकता है और समूहों में भी हो सकता है। तो व्यक्तिगत परामर्श कैसा है? व्यक्तिगत परामर्श एक ऐसी प्रविधि है जिसमें व्यक्ति विशेष की समस्याओं एवं भावनाओं को बहुत निकटता से सुना एवं समझा जाता है। व्यक्तिगत परामर्श का मानव जीवन में अत्यधिक महत्व है। शिक्षा के उपरांत व्यक्तिगत परामर्श ही ऐसी प्रक्रिया है जो व्यक्ति के विकास एवं प्रगति हेतु सर्वाधिक सहायक होती है। और दूसरा जो हम बात कर रहे हैं वो है सामूहिक परामर्श।
उपबोध्य, जिसे हम सेवार्थी और परामर्श प्रार्थी यानी जिसके द्वारा परामर्श की प्रार्थना की जाए, को इस योग्य बनाता है कि वह समूह में रहकर अन्य व्यक्तियों की पृष्ठभूमि में अपनी वास्तविक क्षमता को पहचान सके और अपनी कमियों को दूर कर सके। साधारण शब्दों में समूह परामर्श व्यक्ति को इस योग्य बनाता है कि वह अपने व्यक्तित्व में सन्निहित संभावनाओं के अनुरूप सफलता प्राप्त करने में सफल हो सके। तो ये दो प्रकार से परामर्श दिया जा सकता है, यानी किसी एक व्यक्ति को भी दिया जा सकता है और समूह में भी दिया जा सकता है। व्यक्ति यानी किसी व्यक्ति को व्यक्तिगत रूप से और समूह में समूह परामर्श है वो अधिकांशतः विद्यालयों में, महाविद्यालयों में, विश्वविद्यालयों में दिया जाता है, जहां लगभग सभी विद्यार्थियों की एक जैसी समस्या होती है या फिर किसी संस्थान में और कहीं पे किसी संगठन में जब समूह में परामर्श दिया जाता है, यानी कहने का तात्पर्य यह है कि समूह के लोगों की जब एक ही प्रकार की समस्या होती है तो उन्हें उन्हें सामूहिक परामर्श उपलब्ध कराया जाता है। परामर्श के घटक और परामर्श व्यक्तिगत और समूह में परामर्श के बाद अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करेंगे इस व्याख्यान में परामर्श के प्रमुख सिद्धांतों की। परामर्श के सिद्धांत कौन-कौन से हैं? परामर्श शांत एवं एकांत स्थान पर दिया जाता है, यानी जहां पर परामर्श दिया जाता है परामर्शकर्ता दाता और परामर्श प्रार्थी जहां होते हैं वहां का वातावरण शांत और एकांत होना चाहिए। परामर्श देने वाले कक्ष का वातावरण खुला-खुला एवं सुविधाजनक होना चाहिए, यानी किसी शोरगुल में या बहुत ही घुटन घुटन भरे कक्ष में परामर्श नहीं दिया जा सकता। परामर्श के लिए वहाँ के बैठने का स्थान सुविधाजनक हो, कक्ष खुला-खुला हो, वातावरण स्वच्छ हो, ये बहुत ही आवश्यक है। परामर्श दिए जाते समय कक्ष में केवल परामर्शदाता और परामर्श प्रार्थी ही होनी चाहिए। देखिए, जिनकी व्यक्तिगत समस्याएं होती हैं वो परामर्श दाता के पास अपनी समस्या को लेके आते हैं और वो नहीं चाहते कि कुछ उनकी समस्याएं सार्वजनिक हो जाए। ऐसे में परामर्श यानी काउंसलर जब काउंसलिंग की काउंसलिंग कर रहा है उस समय केवल वो दोनों ही उस कक्ष में होने चाहिए। परामर्श की अवधि एक से दो घंटे से अधिक नहीं होनी चाहिए। कहने का तात्पर्य यह है कि परामर्श बहुत लंबी अवधि में नहीं होना चाहिए, उसकी अवधि सीमित होनी चाहिए।
लेकिन विशेष परिस्थितियों में इस अवधि को बढ़ाया भी जा सकता है, यानी आवश्यकता के अनुरूप समय को कम या ज़्यादा किया जा सकता है। परामर्शदाता और परामर्श प्रार्थी के बीच की बातें गोपनीय रखी जानी चाहिए। कभी-कभी कुछ लोग बहुत संकोची होते हैं, वे नहीं चाहते कि उनकी समस्याएं सार्वजनिक हो जाए। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जब वो परिजनों से, अपने अभिभावकों से, अपने मित्रों से या पति-पत्नी आपस में, बहन-भाई आपस में, माता-पिता से कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो परामर्श प्रार्थी नहीं चाहता कि उसके अपने लोगों को पता चले। ऐसे में परामर्शदाता का ये दायित्व बनता है कि परामर्श प्रार्थी और उसके बीच जो बातें हुई है वो गोपनीय रहे, सार्वजनिक नहीं होनी चाहिए। परामर्श प्रार्थी को परामर्शदाता से खुलकर अपनी उलझन, परेशानी और समस्या को बताना चाहिए। परामर्शदाता बिल्कुल वैसे ही है जैसे चिकित्सक होता है। चिकित्सक को जब तक हम अपनी समस्याएं यानी अपना अपना जो रोग है वो जब तक हम अपनी व्याधि की बात खुलकर नहीं करते तब तक वह उपचार नहीं कर सकता। ऐसे ही परामर्शदाता को जब तक परामर्श प्रार्थी अपनी बात खुलकर नहीं कहेगा, अपनी उलझन, परेशानियों और समस्याओं को नहीं बताएगा, तब तक वह उसका समाधान, सुझाव, उपचार और उपाय नहीं कर पाएगा। ऐसे में खुलकर बात होनी चाहिए। परामर्शदाता और परामर्श प्रार्थी का एक दूसरे पर विश्वास होना चाहिए। सबसे बड़ी बात होती है कि हम अपनी निजी, अपनी व्यक्तिगत समस्याओं को उस व्यक्ति के साथ बांटते हैं जिस पर हम विश्वास करते हैं कि हमारे द्वारा बताई गई समस्या यदि हमारी निजी समस्या है तो वो सार्वजनिक नहीं होगी। ऐसे में दोनों के मध्य विश्वास का होना बहुत ही जरूरी है। परामर्शदाता को परामर्श प्रार्थी की समस्याओं का समाधान करना चाहिए। परामर्श एक प्रक्रिया है। परामर्शदाता और परामर्श प्रार्थी के लिए ये समझना आवश्यक है कि परामर्श एक मंद गति से चलने वाली प्रक्रिया है। इस तथ्य को नहीं समझने की स्थिति में दोनों में ही निराशा के भाव उत्पन्न हो सकते हैं। परामर्श की प्रक्रिया यानी क्या है, बहुत ही मंद गति से यानी धीरे-धीरे चलने वाली प्रक्रिया है। ऐसा नहीं है कि कोई आपको बुखार है और आपको पैरासीटामोल दे दी गई और दो चार पाँच घंटे में आपका बुखार उतर जाएगा। समस्याओं के समाधान के लिए उन परिस्थितियों को, उन मन स्थितियों को समझने के बाद धीरे-धीरे और धीरे-धीरे उसमें सुधार आता है। तो परामर्श जो है वो मंद गति से चलने वाली प्रक्रिया है। ऐसे में इस तथ्य को दोनों को समझना होगा और अगर ऐसा नहीं समझेंगे तो दोनों को निराशा होगी। कभी-कभी परामर्श प्रार्थी को लगता है कि परामर्शदाता के पास कोई जादू की छड़ी है और वो जैसे ही अपनी समस्या बताएगा उसका समाधान और उपचार हो जाएगा। ऐसा कदापि नहीं होता है।
उसमें समय लगता है, तो धैर्य की इसमें बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। परामर्श प्रक्रिया का अर्थ केवल परामर्श देना ही नहीं है, अपितु परामर्श प्रार्थी के साथ प्रत्येक कदम पर चलने वाली समझदारी तथा मार्गदर्शन है। यानी केवल परामर्श दे करके परामर्श प्रार्थी से आप अलग नहीं हो सकते। परामर्शदाता का ये कर्तव्य बन जाता है कि वो हर पल हर कदम पे, हर पल और हर कदम का मतलब ये नहीं है कि 24 घंटे वो उसके साथ रहेगा, लेकिन उसकी हर समस्या में उसे ये विश्वास दिलाना होगा, उसे ये संबल देना होगा कि वो उसके साथ है और समझदारी और मार्गदर्शन उसका समय-समय पर वो करता रहेगा, जब तक कि परामर्श प्रार्थी की समस्या का समाधान नहीं हो जाता। परामर्श प्रक्रिया परामर्श प्रार्थी को न्यायपूर्ण और सकारात्मक सोच के योग्य बनाती है। परामर्श प्रार्थी को न्यायपूर्ण और सकारात्मक सोच, यानी जो परामर्शदाता है वो अपने सुझावों से, वो अपनी सलाह से, उपचार से, समाधान से इस प्रकार का वातावरण और इस प्रकार की सोच को उत्पन्न करता है कि वो तार्किक ढंग से परामर्श प्रार्थी सोच करके और निर्णय लेता है और सकारात्मक सोच के साथ में आगे बढ़ने का प्रयास करता है। परामर्श प्रक्रिया साक्षात्कार नहीं है, अपितु बातचीत करके उसमें आत्मनिरीक्षण का विकास करता है। यानी ऐसा नहीं है कि परामर्श प्रक्रिया में कोई साक्षात्कार है और उसका उत्तर प्रश्न उत्तर हो गए हैं, अपितु बातचीत करने के बाद आत्मनिरीक्षण का विकास करता है। परामर्शदाता से बातचीत करने के बाद, प्रश्नोत्तर करने के बाद परामर्श प्रार्थी में ये आत्मविश्वास उत्पन्न होता है, उसे विश्वास होता है और वो सकारात्मक सोच के साथ-साथ अपना आत्मनिरीक्षण करता है और आगे बढ़ता है। ये हमने सिद्धांतों की बात, सामान्य सिद्धांतों की बात करी, जिसमें हमने परामर्श प्रार्थी और परामर्शदाता दोनों के बीच में किस प्रकार का सामंजस्य होना चाहिए, कैसे समझदारी होनी चाहिए, किस प्रकार का व्यवहार होना चाहिए, धैर्य होना चाहिए, उन सब बातों पर बात करी। साथ ही साथ जब हम सिद्धांतों की बात कर रहे हैं, परामर्श के सिद्धांतों की बात में हमें यहाँ पे मैं उल्लेख करना चाहूंगी मैकेनियल और सेफ्टल के परामर्श सिद्धांतों का। उन्होंने अपने कुछ परामर्श के सिद्धांत दिए हैं। मैकेनियल और सेफ्टल दोनों ही परामर्श के क्षेत्र में बहुत ही उनका अपना नाम है और उनके सिद्धांतों पर चल करके बहुत सारे परामर्श प्रार्थियों का परामर्शदाताओं के परामर्श से उद्धार हुआ है। तो आइए अब हम बात करते हैं मैकेनियल और सेफ्टल के परामर्श सिद्धांतों की। उन्होंने सबसे पहले जो परामर्श का सिद्धांत दिया वो है स्वीकृति का सिद्धांत।
इस सिद्धांत के अनुसार परामर्श प्रार्थी के पूरे व्यक्तित्व को समझा जाता है और उसके अधिकारों का पूरा सम्मान किया जाता है तथा उसकी भावनाओं को स्वीकार कर सही दिशा दी जाती है। स्वीकृति का सिद्धांत। ऐसा नहीं है कि परामर्श दाता परामर्श प्रार्थी ने जो कह दिया उसे बिल्कुल सही समझ लेते हैं। यदि ऐसा होता तो इसमें तो फिर परामर्श देने जैसी कोई बात नहीं होती। लेकिन स्वीकृति का सिद्धांत, कहने का तात्पर्य ये है कि परामर्श प्रार्थी जब अपनी बात को कहे, अपनी समस्याओं को बताए, अपनी कुंठा को बताए, अपने अवसाद को बताए, उस समय परामर्श दाता का व्यवहार ऐसा होना चाहिए कि वो उसके व्यक्तित्व को समझ करके, उसके अधिकारों का सम्मान करते हुए उसकी भावनाओं को स्वीकार करे। पहले उसे इस बात की स्वीकृति यानी उसको एक तरह से गारंटी दे कि हाँ वो जो कह रहा है वो सही है और वो उसी पर सोचेगा कि सब कुछ सही होते हुए भी उसे क्यों परेशानी है, क्यों उलझन है, उपचार की क्या आवश्यकता है। तो भावनाओं को तो सबसे पहला सिद्धांत जो है वो परामर्श में स्वीकृति का सिद्धांत है। दूसरा सिद्धांत आता है सम्मान का सिद्धांत। इसमें परामर्श प्रार्थी के विचारों, भावनाओं और समस्याओं की स्वीकृति प्रदान की जाती है तथा उसे पूरा आदर दिया जाता है। दूसरा हमने बात करी सम्मान का सिद्धांत। परामर्श प्रार्थी के विचार, भावनाएं और समस्याओं को स्वीकृति देने के उपरांत उसका सम्मान भी किया जाना चाहिए। उपयुक्तता का सिद्धांत। परामर्श में इस बात का ध्यान रखा जाता है कि परामर्श प्रार्थी को ऐसा अनुभव हो कि परामर्श प्रक्रिया पूरी तरह से उसके लिए उपयुक्त और सटीक है। यानी उपयुक्तता, कोई भी जब कार्य होता है या हम किसी से भी कुछ भी लेते हैं या किसी से कुछ प्राप्त करते हैं तो हम पहले ये देखते हैं कि जो भी हम ले रहे हैं, जिससे हम प्राप्त करते हैं, क्या वो हमारे जीवन में उपयोगी है, उसकी उपयुक्त उपयुक्त है, हमारी उपयुक्त है, तो उसकी उपयुक्तता देखी जाती है। और परामर्शदाता का ये एक तरह से ये प्रयास होना चाहिए कि परामर्श प्रार्थी ऐसा अनुभव करे कि जो भी प्रक्रिया परामर्श में हो रही है वो उसके लिए उपयुक्त और सटीक है। सहसंबंध का सिद्धांत। परामर्श प्रक्रिया में परामर्शदाता परामर्श प्रार्थी के विचारों एवं भावनाओं के साथ साथ सहसंबंध बनाने का प्रयास करता है और उसके साथ तारतम्यता बनाता है। उसके बाद बात आती है लोकतंत्रीय आदर्शों का सिद्धांत।
संपूर्ण परामर्श प्रक्रिया लोकतांत्रिक आदर्शों से संचालित होती है। इसमें व्यक्तिगत भिन्नताओं को सम्मान करते हुए सभी के व्यक्तिगत व्यक्तित्व का आदर किया जाता है और परामर्श प्रार्थी को महत्व देते हुए उसे निर्णय लेने के योग्य बनाया जाता है। हमने बात करी है लोकतंत्रीय आदर्श की, यानी परामर्श में भी हर व्यक्ति, प्रत्येक व्यक्ति का देखने का दृष्टिकोण अलग हो सकता है, उसका नजरिया अलग हो सकता है, उसकी विचारधारा अलग हो सकती है, उसकी सोच अलग हो सकती है, उसकी समझ अलग हो सकती है। और लोकतंत्र में सबको स्वतंत्रता है अपनी बात कहने का, अपनी बात रखने का, अपनी भावनाओं और विचारों के अभिव्यक्ति का। तो जो परामर्श का सिद्धांत है वो लोकतंत्रीय आदर्शों पर निर्धारित है। फिर बात आती है लचीलेपन का सिद्धांत। परामर्श प्रक्रिया लचीली होती है, वह परामर्श प्रार्थी की आवश्यकता के अनुसार परिवर्तित की जा सकती है और उसका संपूर्ण स्वरूप उसके हितों पर निर्धारित होता है। और अंत में जब हमने बात करी कि हम परामर्श की जब विस्तृत चर्चा कर रहे हैं तो ऐसे में हमें परामर्श में मैकेनियल और सेप्टल के परामर्श के सिद्धांतों की हमने बात करी और उन्होंने अंत में कहा है कि सो उद्देश्यता का सिद्धांत, यानी उद्देश्य के साथ संपूर्ण परामर्श प्रक्रिया सो उद्देश्य होती है। उद्देश्य रहित परामर्श का कोई औचित्य नहीं है। यानी परामर्श निर्देशन में क्या होता है कि निर्देशन में आपने, आप उद्देश्य लेकर चल रहे हैं, लेकिन बिना उद्देश्य भी आप कोई भी निर्देशन दे सकते हैं। लेकिन परामर्श का सिद्धांत है कि पूरी प्रक्रिया है, पूरा परामर्श है, वो उद्देश्य से ओतप्रोत होता है। हर बात के पीछे, हर सुझाव के पीछे, हर उपचार के पीछे, हर समाधान के पीछे और सामंजस्य के पीछे कोई ना कोई उद्देश्य और औचित्य छिपा हुआ होता है। अब हम आगे बढ़ते हैं और परामर्श के सिद्धांतों के बाद में बात करेंगे परामर्श के मुख्य उद्देश्यों की, कि क्योंकि हमने अभी अभी बात करी है कि जो परामर्श का सिद्धांत है उसमें कहा गया है कि सो उद्देश्यता का सिद्धांत। तो अब हम बात करते हैं परामर्श के मुख्य उद्देश्यों। परामर्श के उद्देश्यों पे जब हम दृष्टि डालते हैं तो हमारे सामने सबसे पहले आता है आत्मविश्लेषण। परामर्शदाता परामर्श प्रार्थी को स्वयं का मूल्यांकन करने के लिए प्रोत्साहित करता है। किसी भी व्यक्ति और विद्यार्थी को स्वयं की क्षमता, योग्यता एवं रुचि को वास्तविक रूप में जानने के लिए परामर्श की आवश्यकता होती है और परामर्श का यही उद्देश्य है कि वह परामर्श प्रार्थी को आत्मविश्लेषण के योग्य बना सके। यानी परामर्श लेने के उपरांत परामर्श जो प्रार्थी है वो अपना आत्मविश्लेषण कर सके। इस योग्य बनाना सबसे महत्वपूर्ण उसका उद्देश्य है। इस संबंध में लियोना टाइलर के शब्दों में परामर्श को एक सहायक प्रक्रिया के रूप में समझा जाना चाहिए, जिसका उद्देश्य व्यक्ति को परिवर्तित करना नहीं, अपितु उसमें निहित जन्मजात प्रवृत्तियों का उचित उपयोग करने में सक्षम बनाना है। परामर्शदाता से प्राप्त परामर्श के आधार पर परामर्श प्रार्थी जीवन में उपलब्ध योग्यताओं का रचनात्मक प्रयोग अपेक्षित और आवश्यक कार्य करने में लगा देता है, ऐसा लियोना टाइलर के ने अपने लेखन में, अपने परिभाषा में दिया है। दूसरा परामर्श का जो उद्देश्य है वो है आत्मस्वीकृति। परामर्श का दूसरा उद्देश्य आत्मस्वीकृति है और परामर्श प्रार्थी को स्वयं को स्वीकृत करने में सहयोग देता है। आत्मस्वीकृति का अभिप्राय है अपने प्रति आदर भाव रखते हुए उचित दृष्टिकोण का निर्माण करना। आत्मस्वीकृति की अवस्था तब आती है जब परामर्श प्रार्थी अपनी सीमाओं, कमियों एवं योग्यताओं के विषय में ज्ञान प्राप्त करने लगता है। आत्मस्वीकृति व्यक्ति को हताशा एवं निराशा से बचाती है। देखिए, हमारे बुजुर्ग कहते भी हैं या कहा जाता है कि सबसे पहले व्यक्ति को स्वयं से प्यार करना सीखना चाहिए। जो स्वयं का सम्मान करता है, जो स्वयं से प्यार करता है, जो स्वयं पर विश्वास करता है, जिस पर आत्म स्वीकृति होती है, वो व्यक्ति जीवन में कभी भी पीछे नहीं हटता। परामर्श के उद्देश्यों की जब बात कर रहे हैं तो तीसरा परामर्श का उद्देश्य है सामाजिक सामंजस्य। व्यक्ति का समाज एवं वातावरण से सामंजस्य बैठाना भी है। परामर्श प्रार्थी समायोजन नहीं कर पाने के कारण समस्याग्रस्त होकर अवसाद में चला जाता है। सामाजिक जीवन और जीवन से जुड़ी हुई आवश्यकताओं को समझना एवं उसके अनुकूल स्वयं को ढालने की दक्षता उत्पन्न करना ही परामर्श का उद्देश्य है। तो इस प्रकार से हमने जब परामर्श के उद्देश्यों की बात करी तो मुख्य रूप से हमने तीन उद्देश्यों की बात करी। पहला आत्मविश्लेषण, दूसरा आत्मस्वीकृति और तीसरा हमारा था सामंजस्य। किसके साथ में? सामाजिक सामंजस्य। अब हम आगे बढ़ते हैं और परामर्श प्रक्रिया के चरणों पर चर्चा करेंगे। विलियम एम डार्ले द्वारा परामर्श प्रक्रिया के चरण। विलियम एम डार्ले ने परामर्श प्रक्रिया के कुछ चरण दिए हैं जो मैं आपके साथ आज यहाँ जिन पर विचार विमर्श कर रही हूँ, चर्चा कर रही हूँ, प्रयास कर रही हूँ कि परामर्श प्रक्रिया के चरण कौन-कौन से हैं, किस प्रकार से, किन चरणों, किन स्टेप्स से और किन आ, कैसे कैसे कदम बढ़ाते हुए परामर्श की प्रक्रिया होती है।
विलियम एम डार्ले ने सबसे पहले कहा कि विश्लेषण विविध प्रकारों के परामर्श प्रार्थी से सूचनाएं एकत्रित की जाती है जिससे कि उपबोध्य को पूरी तरह से जाना जा सके। सबसे पहले जब परामर्श की प्रक्रिया शुरू होती है तो जो परामर्श प्रार्थी होता है उससे उसकी समस्या से जुड़ी हुई सूचनाओं को एकत्रित किया जाता है। उपबोध्य शब्द यहाँ पर परामर्श प्रार्थी के लिए प्रयोग में लाया गया है और उसके बाद में उसका विश्लेषण किया जाता है। विश्लेषण के उपरांत दूसरा चरण आता है संश्लेषण का। परामर्श प्रार्थी से प्राप्त सूचनाओं को व्यवस्थित तरीके से संग्रहित करके रखा जाता है। सूचनाएं आपने प्राप्त कर ली, परामर्श प्रार्थी क्योंकि समस्या से ग्रस्त है, उसका अपना कोई अवसाद है, उसकी कुंठा है, उसकी समस्या है, उस समस्या में वो अपनी बात को आगे पीछे किसी भी प्रकार, प्रकार से कहेगा और उसके बाद उसका विश्लेषण करने के बाद संश्लेषण। संश्लेषण का मतलब है कि जो सूचनाएं परामर्श प्रार्थी से परामर्शदाता को प्राप्त हुई है उनको व्यवस्थित करें और संग्रहित करके रखें। विश्लेषण और संश्लेषण के बाद अगला चरण आता है प्राकथन का। व्यवस्थित और संग्रहित आंकड़ों के आधार पर समस्या को एक समग्रता के रूप में देखा जाता है। कहीं कभी किसी अवस्था की, कभी किसी की, क्योंकि जो व्यक्ति समस्याग्रस्त है वो अपनी चीजों को टुकड़ों में देखता है और उसके बाद में उसको संग्रहित करने के बाद प्राकथन का मतलब है कि सारी समस्या को, जिसे हम कहते हैं कि जो पूरी समस्या है उसको एक शीर्षक के रूप में देखा जाए, समग्रता के रूप में देखा जाए, यानी मूल समस्या क्या है उसे हम प्राकथन कहते हैं। प्राकथन के बाद में आती है परामर्श की बारी। इसमें परामर्शदाता और परामर्श प्रार्थी दोनों मिलकर समायोजन तथा सामंजस्य के लिए प्रयास करते हैं। पहले सूचनाओं को निकलवाया जाता है, उनका विश्लेषण किया जाता है, फिर उन्हें संग्रहित किया जाता है, संश्लेषण किया जाता है। संश्लेषण के बाद प्राकथन होता है, यानी समग्रता में समस्या को देखा जाता है और फिर परामर्श दिया जाता है, जिसमें परामर्शदाता और परामर्श प्रार्थी दोनों मिलकर समायोजन तथा सामंजस्य के लिए प्रयास करते हैं। फिर आती है अनुवर्ती सेवाएं। संचालित परामर्श के विभिन्न चरणों के प्रयासों का मूल्यांकन किया जाता है। इसके अतिरिक्त इस बात पर भी बल दिया जाता है कि भविष्य में समस्याओं को सुलझाने का प्रयास रहेगा। तो ये जो हमने बात करी आ, अंत में आ, अनुवर्ती सेवाओं की कि संचालित परामर्श के विभिन्न चरणों के बाद में इस चीज का भी मूल्यांकन किया जाता है कि भविष्य में भी उनका मूल्यांकन किया जाएगा, उनको देखा जाएगा। और अब हम आगे की चर्चा में विचार विमर्श करेंगे परामर्श की प्रविधियों पर।
रोजर्स एवं बैल ने निम्नांकित तकनीकों का उल्लेख किया है, जो मैं आपके साथ बांटना चाहूंगी। परामर्श की प्रविधियों में सबसे पहले आता है परिचय। परामर्शदाता द्वारा परामर्श प्रार्थी के अनुभवों को सुनकर स्वयं के अनुभवों के लिए ऐसा परिचय दिया जा सकता है, जैसा कि तुम अनुभव कर रहे हो वैसा ही मैंने भी अनुभव किया। पर परिचय यानी परामर्शदाता जो है वो परामर्श प्रार्थी के अनुभवों को सुन करके उसको इस तरह से परिचित, उस समस्या से परिचय दिए देगा या परिचित करवाएगा और ये आभास करवाएगा कि जैसा तुम सोच रहे हो, जैसा तुम अनुभव कर रहे हो, मैंने भी वैसा ही अनुभव किया था। फिर आता है दूसरा सुझाव। परामर्श प्रार्थी के द्वारा अपनाए जाने वाले मापदंडों एवं कार्यों के अनुसार उस दृष्टिकोण का निर्देशन प्रदान करना जिन्हें उपबोध्य अपनाना चाहता है। परामर्शदाता की सलाह और सुझाव सहर्ष स्वीकृत हो सके। उसके बाद में सहमति। परामर्शदाता द्वारा सुझाए गए कार्यों को परामर्श प्रार्थी करे, इसके लिए ऐसे व्यक्तियों का उदाहरण देना जिन्हें अपनाकर उपबोध्य अपनी समस्याओं का निराकरण कर सके। सहमति, सुझाव दे दिया, लेकिन उन सुझावों की के ऊपर परामर्श प्रार्थी की सहमति होना भी बहुत जरूरी है और उस सहमति के लिए जिन्हें हम रेफरेंस कहते हैं, कुछ व्यक्तियों का उदाहरण दिया जाएगा कि देखो अमुक व्यक्ति ने ऐसा किया तो उसकी समस्या का समाधान हो गया, तो सहमति आता है। सहमति के बाद में आता है प्रश्न करना। परामर्शदाता द्वारा समस्या को गहनता से समझने में सहायक होने वाले प्रश्नों का निर्माण करना तथा परामर्श प्रार्थी से प्रश्नों को पूछना, यानी समस्या को गहनता से समझने में, यानी कुछ प्रश्नों को फिर परामर्शदाता जो है वो परामर्श प्रार्थी से पूछेगा। अर्थापन, परामर्श प्रार्थी द्वारा स्वयं के बारे में कही गई पूर्ण अथवा अपूर्ण बातों का अर्थापन करना तथा उपबोध्य को इस बात की जानकारी प्रदान करना कि किस प्रकार व्यवहार के विभिन्न पक्ष परस्पर संबंधित है। यानी परामर्श प्रार्थी ने जो भी बात कही है, जो भी बताया है, उसका अर्थापन करना, यानी अर्थ ग्रहण करना और पूर्ण और अपूर्ण बातों को समझ करके उसको ये जानकारी देना कि तुम कि विभिन्न जो पक्ष हैं वो परस्पर संबंधित है। और उसके बाद में बात आती है आश्वासन और प्रशंसा की। परामर्श द्वारा उपबोध्य के सकारात्मक मूल्यांकन की दृष्टि से उसकी प्रशंसा करना और आत्मस्वीकृति में उसकी सहायता करना। आश्वासन, परामर्श प्रार्थी को परामर्शदाता द्वारा आश्वासन दिया जाए कि देखिए उसकी वो जो अब जिस दिशा में चल रहा है, सकारात्मक मूल्यांकन कर रहा है, जिस सोच में चल रहा है वो बिल्कुल सही है और वो बिल्कुल अपनी समस्या से बाहर आ जाएगा, उसको समाधान मिल गया है, वो समायोजन कर सकता है। इस प्रकार से आत्मस्वीकृति में उसकी सहायता करना।
और अंत में आलोचना एवं निषेधात्मक मूल्यांकन। शिक्षा के क्षेत्र में कहा गया है कि विद्यार्थी को मोटिवेशन के लिए, उसको प्रोत्साहन के लिए दंड एवं पुरस्कार दोनों होने चाहिए। ऐसे ही परामर्श प्रक्रिया में आलोचना या निषेधात्मक मूल्यांकन भी आवश्यक है। इस तकनीकी के अंतर्गत परामर्शदाता, सेवार्थी, परामर्श प्रार्थी और उपबोध्य, आप किसी भी नाम से उसे पुकार सकते हैं, का निषेधात्मक मूल्यांकन करता है। परामर्श का महत्वपूर्ण तत्व है परस्पर विचारों का आदान प्रदान। और इस प्रकार से ये नहीं, परामर्श प्रार्थी को ये कभी नहीं लगना चाहिए कि वो जो कह रहा है उस सब बात पे परामर्शदाता हाँ में हाँ मिला रहा है। जब परामर्शदाता परामर्श प्रार्थी का विश्वास जीत लेता है, उनके बीच में विश्वास आ जाता है, धैर्य आ जाता है, आपसी संबंध समझ आ जाती है, सामंजस्य आ जाती है, समायोजन हो जाता है, तब आलोचना और निषेधात्मक मूल्यांकन की आवश्यकता पड़ती है। तो आज की जो ये हमारा निर्देशन एवं परामर्श का का जो भाग चार लेके मैं आपके साथ उपस्थित हुई हूँ, उसमें हमने विस्तृत चर्चा करी परामर्श के घटकों की, व्यक्तिगत एवं सामूहिक परामर्श की, परामर्श के प्रमुख सिद्धांतों की, परामर्श के उद्देश्यों की, परामर्श प्रक्रिया के चरण कौन-कौन से हैं और परामर्श की प्रविधियां कौन सी है। तो परामर्श और निर्देशन, ये दो जो चीजें हैं वो दोनों एक होते हुए भी अलग-अलग है, यानी दोनों को एक ही में नहीं देख सकते। एक स्वैच्छिक है और दूसरी इच्छा से ली जाती है। तो इस प्रकार से मैं आशा करती हूँ कि इस उद्बोधन के द्वारा, इस व्याख्यान के द्वारा आप परामर्श की प्रक्रिया को, घटकों को, सिद्धांतों को, उद्देश्यों को और चरण को भली प्रकार से समझ पाए होंगे। और इसके बाद के व्याख्यान में हमारा प्रयास रहेगा कि आपको निर्देशन और परामर्श के मुख्य अंतरों को समझाया जाए, आपके साथ चर्चा की जाए। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।